हैं शिमला की ओर। हिमाचल में बेफिजूल हॉर्न बजाने पर ट्रैफिक पुलिस काटेगी चालान। हिमाचल प्रदेश के दो प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों शिमला और मनाली में अनावश्यक हॉर्न बजाने का सिलसिला नहीं थम रहा है। पुलिस को चालान करने के भी आदेश दिए हैं, लेकिन दोनों शहरों में पुलिस चालान करने से कतरा रही है। अब सरकार ने इस संबंध में फिर से सख्त आदेश जारी किए हैं। शिमला और विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मनाली की सड़कों पर हर रोज हजारों की संख्या में वाहन दौड़ते हैं। पर्यटन सीजन में ये संख्या और ज्यादा बढ़ जाती है। इस दौरान सड़कों पर जाम लगने की समस्या आम हो जाती है और चालक और वाहन चालकों द्वारा बेवजह हॉर्न बजाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। हालांकि मोटर वाहन अधिनियम के तहत पुलिस ऐसे लोगों के खिलाफ चालान भी कर सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। बहरहाल अब सरकार ने फिर से पुलिस को आदेश जारी किए हैं कि कि अनावश्यक रूप से हॉर्न बजाने वालों से के चालान करें। पर्यावरण और प्रौद्योगिकी विभाग ने 3 अगस्त 2018 को नो हॉन्किंग कैंपेन मनाली और शिमला में शुरू किया था। इसके बाद वाहन चालकों को जागरूक करने का सिलसिला भी शुरू हुआ था, लेकिन अभी तक इसका कोई खास असर नहीं दिखा है। विशेष सचिव पर्यटन और प्रौद्योगिकी और प्रौद्योगिकी डी सी राणा ने कहा है कि अनावश्यक रूप से हॉर्न बजाने से आम लोगों को काफी दिक्कतें होती हैं। शिमला और मनाली में ध्वनि प्रदूषण भी ज्यादा है। ऐसे में लोगों को जागरूक करने के साथ साथ अब मोटर वाहन अधिनियम में दी गई शक्तियों के तहत चालान करने के पुलिस को आदेश दिए गए।